राहु सर्वाधिक पापग्रह के रूप में हम राहु को जानते हैं। प्रिय दर्शकों, राहु की महादशा जहां जातक के जीवन काल में नाना प्रकार की परेशानियां उत्पन्न करती हैं, कष्ट उत्पन्न करने वाले हैं राहु, वहीं राहु के बारे में एक बात अवश्य जानिए। अगर आपकी जन्म कुंडली में राहु बली अवस्था में है तो इसमें कहीं कोई संशय नहीं कि ऐसा जातक अपने जीवन काल में अपने संघर्षों के बदौलत सफलता हासिल अवश्य करेगा, चाहे वो किसी भी तरह के परिवार में जन्मा हो, वो चाहे गरीब या अमीर, फर्क नहीं पड़ता, सफल अवश्य होगा अपने संघर्ष से, अपने पुरुषार्थ से। इसके पीछे के कारण को जरा समझिए। राहु को पराक्रम भाव में कारक माना गया है, और भी भाव में कारक हैं, लेकिन पराक्रम में जैसे मंगल अच्छा फल देते हैं वैसे राहु भी अच्छा फल देते हैं। अब राहु के बली होने में दो बातें होंगी, या तो राहु उच्च राशि में हो तब बली हुए, अथवा राहु के बली होने में एक और ग्रह का बल होगा, क्योंकि ये तो आप सभी जानते हैं, सिद्धांत तय है कि राहु अथवा केतु तभी बली माने जाएंगे जब वो जिस राशि में बैठे हों उसका राशिपति बली अवस्था में हो। राहु और केतु का बलाबल इसी से तय होता है। तो इसका मतलब कि राहु का बली होना एक और ग्रह को बली कर रहा है। अब आपकी कुंडली में राहु बली है तो चूंकि पराक्रम में ये विशेष बल दे देता है, विशेष इसको प्रभाव मिलता है। अब राहु के बली होने से देखिए, हमेशा एक बात याद रखिए, अगर किसी की कुंडली में गुरु बली होंगे तो निसंदेह वो सिद्धांत पर चलने वाला होगा, वो ज्ञान के मार्ग से चलकर के ही जीवन काल में धन अर्जित कर, करेगा। तो राहु कैसे ग्रह हैं आप जानते हैं, पाप ग्रह हैं। तो राहु अगर किसी कुंडली में बली अवस्था में है तो इसका मतलब है वो जातक ये न केन प्रकारेण, अब ये न केन प्रकारेण कोई सफल नहीं होता। हर इंसान की सफलता के पीछे कुछ अच्छाइयां और कुछ बुराइयां काम करती हैं। कोई भी ऐसा सफल व्यक्ति नहीं है जिसके लिए यह सिद्धांत हो कि उसने गलतियां नहीं की हैं, नियम नहीं तोड़े हैं। तो ये राहु का बली होना इस बात का परिचायक है कि जातक चाहे जैसे भी हो अपने जीवन काल में सफलता हासिल अवश्य करेगा। आप अपनी जन्म कुंडली को खोलिए और इस बात को अपने ऊपर लागू करके देखिए। अगर आप छोटी उम्र के हैं तो निसंदेह आप अपने परिश्रम से पाएंगे, और अगर आप अपने उम्र के उत्तरार्ध में हैं तो इस सूत्र को अपने ऊपर घटाकर देख सकते हैं। यह सिद्ध है, स्वतः सिद्ध।